माहाराजा सुहेल देवराजी विश्विद्याले 17 पाठ कर्मों के साथ सुरू होगा अगस्त के आखरी सब्ता तक विश्विद्याले गाजी पूरोड से सटे आजम बांध इस्थित परिसर में संचालित होने लगेगा भवन का निर्माड पूरा होने के कारण सुरूआत में विश्विद्याले तीन फ्लोर में संचालित किया जाएगा प्रदेश सरकार ने 15 अपैरेल 2021 को माहाराजा सुहेल देवराजी विश्विद्याले की अधिस उचना जारी की थी 13 नवंबर 2021 को मुख्यमंत्री योगी आदित तनाथ ने इसका सिला नियास किया था 13 नवंबर 2021 को प्रोफेसर प्रदीप कुमार सर्मा को इसका कुलपती बनाया गया विश्विद्याले से आजमगड और मौउजनपत के 438 महा विद्याले संबंद है अभी डिये वी बीजी कालेज से विश्विद्याले संब चालिज किया जा रहा है आजम बाद में विश्विद्याले का प्रिसर बनाया जा रहा है P.W.D. को निर्मार कार की जिमे दारी दी गई है प्रिसर में करीब 77% काम पूरा हो गया है 31 अक्टूबर तक विश्विद्याले का निर्मार कार पूरा क्या जाना है इसी सत्र से विश्विद्याले के कैमपस में पढ़ाई सुरू हो जाएगी सुरूआत में 18 पाठ क्रमों का संचालन होगा पिछले दिनों जिले के दौरे पर आई राजजपाल आनंदी बेन पटेल ने कुलपती प्रोफेसर प्रदीब कुमार सर्मा को सैचिक पदों में निवती के लिए ततकाल नोटिफिकेशन जारी करने का निर्देश दिया था राज़पाल के निर्देश के बाद कुलपती ने भरती के तयारी सुरू कर दी है जल्द ही सैच्छिक पदों के लिए विग्यापन जारी किये जा सकते हैं विश्व विद्याले परिसर में सुरुवात में सत्रा पाठ करम संचालित किये जाएंगे इनमें एमें अंग्रेजी, एमें हिंदी, एमें संस्क्रीट, एमें अर्थसास्त, एमें भोगोल, एमें इतिहास, एमें राजनिती विग्यान, एमें मनुविग्यान, एमें समाज सास्त्र M.C.M., L.L.M., M.S.C., Computer Science, M.A.C., Integrative Science, M.A.C. गडित, B.B.A., M.J.M.C., M.A.D. सामिल है सभी पार्टक्रमों में मेरिट के आधार पर प्रविस लिये जाएंगे सुरुवात में तीन ब्लाक में विस्विद्यलेक का संचालन किया जाएगा इनमें सैचिक भवन, प्रसास्निक भवन और सुवीधा केंद्र सामिल है सुवीधा केंद्र में बैंक, कोश्ट आफिस के साथ केंटिम की वेवस्था होगी तो अभी हम पहुँचने वाले हैं आजमगड यूनिवर्सिटी, महराजा सुहेले ले यूनिवर्सिटी, आजमगड के मुख्य भवन के पास चल कर आपको दिखाते हैं पूरा भीव, तो सामने आप देख सकते हैं मुख्य भवन के सामने हम पहुँच चुके हैं और आप देख सकते हैं बड़े बड़े अच्छरों में नाम जो है लिखा हुआ है महाराजा सोहेल देव स्टेट यूनिवर्सिटी आजमगड में कुल 21 फैक्यूलिटी के साथ ही छातर छातराओं के बुनियादी सुविधाओं का भी ध्यान रखा गया है इसमें फिटनेश के लिए जीम हेल्थ के लिए हास्पीटल के साथ ही सौपिंग मॉल एटियम मीनी बैंक पोस्ट आफिस के साथ ही स्टेडियम भी बनाया गया है महीं सुरच्छा की बात करें तो इन्युमर्सिटी के अंदर पुलीस चोकी भी बनकर तयार है इसके साथ ही गर्स के लिए अलग से होस्टल बनाया गया है और वैस के लिए अलग से होस्टल बनाया गया है चला कर आपको दिखाएंगे सारा भ्यू तो लाच्ट तक वीडियो में बने रहिएगा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, से और सब्सक्राइब करिए तो लेकर करके चलते हैं आपको एक एक भ्यू दिखाते हैं तो सामने आप देख सकते हैं काफी बड़ा बनाया गया है विस्सविद्याले और आप देख सकते हैं यह जो है लाइब रेडी है और यहां पर जो बोर्ड बनाया गया है बोर्ड का लोकेशन इसमें मेंसन किया गया है इसके साथ ही आप देख सकते हैं हर जगा पर पेड़ पौधे लगाये गए हैं अब हम लेकर के चलते हैं पीछे की तरफ जिस साइड हॉस्टल बनाये गया है चल कर आपको दिखाते हैं तो सामने आप देख सकते हैं बौाइज हॉस्टल तो आप देख सकते हैं लगभग चार तल्ले का ये बनाए गया है होस्टल और इसकी जस्ट इस साइड में आप देख सकते हैं कुछ दूरी पर जो है गल्स होस्टल बनाए गया है सामने आप देख सकते हैं इस साइड जो है गल्स होस्टल भी बनाए गया है जो कि ये तीन तल्ले का बनाए गया है बाकी आप देख सकते हैं हर जगा पर काफी स्पेस भी बनाए गया है गराउंड आप देख सकते हैं काफी फेलाव है वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक करिए तो वीडियो आप लोग को कैसा लगा कमिन्ट बॉक्स में जरूर बताईए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करिए हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे तब तक मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में